चलिए तो नमस्कार आप सभी को फिर से एक बार हमारे यूट्यूब चैनल arts class के ऊपर में स्वागत है। और बता दें कि जो बच्चे 2023 में बोर्ड का एग्जाम देने वाले हैं 12th का, उनके लिए हिस्ट्री का वीडियो सीरीज हम लेकर के आ गए हैं। तो पिछले वीडियो सीरीज भी आपको करा दिया गया है जिसमें हम लोग देखे थे दिल्ली सल्तनत में, और दिल्ली सल्तनत के बात कर ले तो ये हम लोग 15 नंबर प्रश्न तक हम लोग देख लिए थे। अब हम लोग मुगल कराएंगे जो कि मध्यकाल के इतिहास में बहुत इंपॉर्टेंट होता है और मुगल से भी 12th class के हिस्ट्री बोर्ड में पूछे जाते हैं। तो देखिए हमारी जो पॉलिसी है, एजेंडा है कि अगर हम जहां तहां से आपको कुछ प्रश्न जो है कि चुन चुन के कराएंगे तो वो संभावना है सर आ भी जा सकता है और न भी आ सकता है। इसीलिए हमने डिसाइड क्या किया है कि जो बच्चे अगर चाहते हैं कि बोर्ड में हमको 80 से 90% जो है आपका मार्क्स इतिहास में आ जाए, ऑब्जेक्टिव एकदम आप 80 से 90% एकदम डील कर दें, तो कुछ नहीं करना है। हमारे जितने भी वीडियो सीरीज हिस्ट्री पे बनाए गए हैं उसको आप शुरू से लेकर अंत तक देख लेंगे। तो जितने भी हिस्ट्री का पार्ट्स है वो हम आपको करा देंगे। जिनको लगता है कि सर वीडियो ढूंढने में परेशानी हो रहा है, हमारा तुरंत एग्जाम होने वाला है कल, तो घबराना नहीं है। मात्र हमारे व्हाट्सएप पर जो है एक नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फिर आप नोट डाउन कर सकते हैं double eight two five three seven six five five one. इस पर आप व्हाट्सएप करेंगे और व्हाट्सएप कर करके आप ग्यारह रुपया जो है आप स्क्रीनशॉट भेज करके फ़ोन पे पर और हमको भेजेंगे तो आपको जितना भी आपका हिस्ट्री का जितना ऑब्जेक्टिव है, यानी हड़प्पा से लेकर करके आपका मॉडर्न हिस्ट्री के संविधान तक की हम बातें कर रहे हैं, सब ऑब्जेक्टिव और विथ आंसर के साथ में इसी तरह के आपको दे दिए जाएंगे और तुरंत आप उसको निकाल करके या पीडीएफ में अपना अभ्यास पूरा अंत तक कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे कि जो भी प्रश्न आपको बोर्ड में मिलेंगे उसका 90% जो प्रश्न होता है वो आपके सिलेबस में का है। तो चलिए अब हम लोग वीडियो शुरू शुरू करते हैं। और ये आपका जो टॉपिक है सर ये मुगल है। तो मुगल में पहला जो क्वेश्चन बन रहा है ये है कि मुगल साम्राज्य का संस्थापक था कौन? जहांगीर है, हुमायूं है, बाबर है या फिर फिरोज शाह तुगलक है। फटाफट से बताएंगे। तो मुगल साम्राज्य का संस्थापक जो है वो कौन है? तो बाबर है। 1526 में बाबर ही आते हैं। कहाँ में? इब्राहिम लोदी को हरा कर करके पानीपत की जो पहली लड़ाई होती है बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, आहार कर करके और मुगल वंश की नींव डालते हैं, जिस आदमी का नाम क्या है तो बाबर है। दूसरे प्रश्न की अगर बात कर ले तो यह है कि बाबर की आत्मकथा का नाम क्या था? ऑप्शन वन बाबरनामा, दूसरा है तुजुके बाबरी, तीसरा है किताब किताबुल हिंद, ठीक है, चौथा आपका है रेहला। तो फटाफट से बताएंगे। तो दूसरे अगर प्रश्न की बात कर ले तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ये है आपका बाबरनामा। फटाफट से देखेंगे दूसरे नंबर प्रश्न का ये ऑप्शन सही हो जाएगा बाबरनामा। चलिए तो अगले प्रश्न की अगर हम बात कर ले तो अगला प्रश्न है चौदह फोर्थ थ्री नंबर प्रश्न है कि अकबर निम्नलिखित में से किस भूभाग पर विजय करने में सफल नहीं हो सका। आपको बताना है अकबर के द्वारा एक ऐसे भूभाग जिसको जीतने में वो सफल नहीं हो पाया, चित्तौड़ है या फिर बीकानेर है या मेवाड़ है या फिर जोधपुर है। फटाफट से बताएंगे। तो यहाँ पे आपका तीसरा नंबर प्रश्न के सी ऑप्शन सही हो जाएगा, मेवाड़। याद रखेंगे राजस्थान में पड़ता है। मेवाड़ को अकबर जीत करके भी कहीं ना कहीं हार जाता है। चलिए अगले प्रश्न की अगर हम बात कर ले तो अगला प्रश्न है फोर्थ नंबर कि आईने अकबरी के लेखक थे।
आईने अकबरी के लेखक थे। अब देखिए बहुत ज़्यादा विश्लेषण करने से कोई फायदा नहीं, प्रश्न बड़ी आराम से छोटे छोटे आसान आसान प्रश्न आते हैं तो केवल आप आंसर देखते चल जाएंगे, वहीं से आपको काम हो जाएंगे। बाकी जब विश्लेषण देने का समय था तो हम दिए ऑफलाइन में इतिहास भर भर के पढ़ाएं और मेरे यहाँ तो लगभग कंप्लीट हिस्ट्री जो है वो खत्म हो गया था। इसलिए हमारे यहाँ के बच्चों को इतिहास को डरने का कोई ज़रूरत नहीं है, केवल सीरीज को देखेंगे। अगर आपको शुरू से अंत तक ऑब्जेक्टिव नहीं है तो घबराना हिचकिचाना नहीं है। अभी आप ग्यारह रुपया पे करके, मेरे यहाँ के बच्चों के लिए तो फ्री है, बाहर के बच्चों के लिए ग्यारह रुपया पे कर करके और पूरा पीडीएफ ले करके आप अपना रियाज कर लेंगे। तो चलिए चौथे नंबर प्रश्न है, आईने अकबरी के लेखक थे अबुल फजल, अब्दुल रहीम लाहौरी, शेख मुबारक या फिर अकील खान खान राशि। जल्दी से बताएंगे कि फोर नंबर प्रश्न का कौन ऑप्शन सही होगा। तो फोर नंबर प्रश्न का ए ऑप्शन सही हो जाएगा, अबुल फजल। याद रखेंगे अबुल फजल, अबुल फजल नहीं अकबर ये आईने अकबरी के लेखक हैं या रचना की है। अगर यहाँ से कभी कभी पूछता है कि अबुल फजल के द्वारा आईने अकबरी की रचना कौन भाषा में किया गया है, तो ये याद रखेंगे फारसी भाषा में किया गया है। चलिए अगले प्रश्न की अगर हम हम बात कर लें तो पांचवा नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मुगल प्रशासन व्यवस्था में महत्वपूर्ण शक्ति नहीं था? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मुगल प्रशासन व्यवस्था में महत्वपूर्ण शक्ति नहीं था? ऑप्शन वन है पारसियन, दूसरा है अरबी, तीसरा है तुर्क और चौथा है भारतीय। फटाफट से बताएंगे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ अरबी, तुर्क और भारतीय तीनों इंपॉर्टेंट है, यहाँ पारसियन नहीं हो जाएगा। तो पांचवा के ए ऑप्शन सर सही है, पांचवा के ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए तो छठे नंबर अगर प्रश्न की बात कर ले तो यह है कि किस किले की किस किले की इमारत मुगल काल में कला की दृष्टि से पराकाष्ठ पर पहुंची थी? यह आपको बताना है। अटक किला, दूसरा आगरा किला, तीसरा है लाल किला और चौथा है इलाहाबाद का किला। फटाफट से बताएंगे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, जल्दी से आपको बताना है। तो यहाँ अगर हम सही ऑप्शन की अगर हम बात कर ले सर, तो यहाँ जो बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सिक्स का सी ऑप्शन, लाल किला। याद रखेंगे छठा का सी हो जाएगा लाल किला। याद रहेगा आपको, दिल्ली में यमुना नदी के किनारे स्थित है। चलिए सेवन नंबर प्रश्न की बात कर ले तो सातवें नंबर प्रश्न है आपका, आलमगीरपुर किस मुगल बादशाह की पदवी थी? आलमगीरपुर किस मुगल बादशाह की पदवी थी? औरंगजेब के, शाहजहां के, जहांगीर के या फिर बहादुर शाह के? देखिए काफी सारे प्रश्न हम आपको कराने वाले हैं आज, लगभग बावन तिरपन प्रश्न केवल मुगल से करा देंगे और इतना कराने के बाद मुगल से क्वेश्चन आए और आपके बोर्ड एग्जाम में छूट जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता है। चलिए तो सेवन नंबर प्रश्न का याद रखेंगे ए ऑप्शन सही है, औरंगजेब की। याद रखेंगे औरंगजेब ने ही आलमगीरपुर की उपाधि धारण किया। चलिए अगले प्रश्न की बात कर ले, आठवां नंबर प्रश्न, तो निम्न में से कौन मुगल शहजादी थी जो कि एक कवित्री थी? एक कवित्री है, ये मुगल शहजादी का नाम आपको बताना है, जैसे जहां जहां आरा होगी या मेह, मेहरू निशा, यहाँ पे जेबू निशा लिखा गया है, ठीक है, ये मिस्टेक है, या फिर रूबिया है या फिर नूर जहां। फटाफट से बताएंगे कौन मुगल शहजादी जो है वो एक कवित्री थी, जल्दी से बताएंगे। तो यहाँ जहां आरा याद रखेंगे शाहजहां की लाडली बेगम, सॉरी बेगम बोल रहे हैं, लाडली पुत्री कह सकते हो शहजादी, जिसका नाम जहां आरा है, और ये आठवां के ए ऑप्शन सही है। ये एक प्रसिद्ध क्या है तो कवित्री भी है, तो आठवां के ए ऑप्शन क्या है सर, तो सही है, ठीक है।
नौवें नंबर प्रश्न को देखेंगे तो नौवें नंबर प्रश्न है, अकबर द्वारा निर्मित इमारतों में अधिकांशतः अधिकांशतः किस वस्तु का काक प्रयोग हुआ था। थोड़ा सा वर्डिंग मिस्टेक जहां तक आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन वन है चूना पत्थर, लाल लाल पत्थर तथा संगमरमर, तीसरा है ग्रेनाइट पत्थर और चौथा है जाल सेडनी पत्थर, ठीक है। जल्दी से बताएंगे सलसेडनी होता है, यहाँ पे भी मिस्टेक है, एग्जैक्ट वर्ड याद नहीं हमको आ रहा है, हड़प्पा में आपको पढ़ाया गया था वो कहाँ से आते थे। चलिए नौवें नंबर प्रश्न के जल्दी से फटाफट से बताएंगे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ याद रखेंगे, यहाँ पे आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, लाल किला, लाल पत्थर तथा संगमरमर, लाल लाल पत्थर तथा संगमरमर। तो यहाँ नौमा के बी ऑप्शन पूरा का पूरा एकदम राइट है। चलिए दसवें नंबर प्रश्न की बात कर ले तो जहांगीर के काल में चित्रकला के क्षेत्र में सर्वाधिक प्रगति किस क्षेत्र में हुई थी, ये आपको बताना है। जहांगीर के टाइम में चित्रकला के क्षेत्र में किस पर सबसे ज्यादा प्रगति हुआ था। ऑप्शन वन आपको दिख रहा है मिनिएचर पेंटिंग, दूसरा है फ्रांस्को पेंटिंग, तीसरा है पोर्ट्रेट पेंटिंग और चौथा है प्राकृतिक दृश्य। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसी तरह के प्रश्न आते हैं तो बच्चे फंस जाते हैं, याद रखेंगे। दसवें नंबर प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, पोर्ट्रेट पेंटिंग। याद रखेंगे जहांगीर के टाइम में, चूंकि जहांगीर के टाइम में ही चित्रकला की बात कर ले तो ये चरमोत्कर्ष पे था, और वही अगर शाहजहां की बात कर ले तो उस टाइम में चरमोत्कर्ष पे अगर कोई ऊंचाई पर था तो वो स्थापत्य था। ये पूछे जाते हैं शाहजहां के टाइम में स्थापत्य और जहांगीर के टाइम में चित्रकला, ये दोनों के दोनों अपना चरम सीमा पे थे। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न को देखेंगे कि सलीम किस बादशाह का उपनाम था। सलीम किस बादशाह का उपनाम था? बाबर का, हुमायूं का, जहांगीर का या औरंगजेब का। फटाफट से बताएंगे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ ग्यारह का सी ऑप्शन जो है सर वो बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी जहांगीर का। जहांगीर का ही बचपन का नाम है सलीम, याद रखेंगे जो आप अनारकली और सलीम का जो कहानी पढ़ते हो आप लोग। चलिए अगले बारह नंबर प्रश्न की बात कर ले तो नूर जहां का शासन था, ये नूर जहां का टाइम पीरियड आपको बताता बताना है शासनकाल सोलह सौ ग्यारह से सत्ताईस, सोलह सौ सत्तर से आपका बिरासी, सोलह सौ पचहत्तर से आपका पिचासी पचासी, सोलह सौ अट्ठासी से लेकर के सत्रह सौ। फटाफट से बताएंगे तो बारह नंबर प्रश्न का ए ही ऑप्शन सही हो जाएगा, नूर जहां का सोलह सौ जो है से कि ग्यारह से लेकर के और सत्ताईस तक, जो कि विवाह होता है तो विवाह होने के बाद नूर जहां से विवाह करते हैं, याद रखेंगे। और उस समय में सुल्तान के सॉरी बादशाह है और बादशाह के सिक्कों पर नूर जहां बेगम इन सब का नाम, यहाँ तक कि बादशाह जो थे खास कर कर करके ये भी, अब बादशाह कौन है, बादशाह बादशाह बोले जा रहे हैं तो बादशाह यही जहांगीर है जिनका बचपन का नाम क्या है तो सलीम है। यही जब मुगल बादशाह जब बनते हैं भाई तो ये विवाह करते हैं, विवाह करने के बाद जो है से कि यहाँ तक कि कह देते हैं कि बादशाह के साथ साथ किसी भी दस्तावेजों पर सिग्नेचर जो है वो किसका होगा तो नूर जहां का। तो एक तरफ से कह सकते हैं कि नूर जहां के शासनकाल, ये नहीं समझिए कि गद्दी पर ये फाइनल बैठी है और यही हुकूमत कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अगले तेरह नंबर प्रश्न की बात करेंगे तो औरंगजेब ने अपने जीवन के अंतिम क्षण कहाँ बिताए। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, ये हमेशा आने वाले प्रश्न में से है कि पश्चिम बंगाल में या पूर्वी भारत में या उत्तरी भारत में या फिर दक्षिण भारत में, फटाफट से बताएंगे औरंगजेब ने अपने जीवन के अंतिम क्षण कहाँ बिताए हैं। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, और सॉरी यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। औरंगजेब ने अपने जीवन के अंतिम भाग दक्षिण भारत में बिताए हैं। चलिए चौदह नंबर प्रश्न की अगर हम बात कर ले सर, तो ये चौदह नंबर आपका प्रश्न है कि अकबर, सॉरी अकबर बोल रहे ऑप्शन, बाबरनामा की रचना किसने किया था? अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने या फिर बाबर ने? तो बाबरनामा की रचना कौन किया? तो जिसमें लग गया जाएगा नामा, समझेंगे बाबर में लगेगा बाबरनामा, बाबर की आत्मकथा होगी। अकबर में लगेगा अकबरनामा, अकबर की आत्मकथा है। हुमायूं में लग जाएगा नामा, हुमायूं की आत्मकथा है। तो बाबरनामा याद रखेंगे, इसके जो लेखक हैं ये रचना किए थे खुद बाबर ने ही, याद रहेगा आपको। चलिए तो ये आपका चौदह नंबर प्रश्न के डी ऑप्शन सर सही है, बाबर। चलिए अगले प्रश्न पर देखेंगे तो पंद्रह नंबर प्रश्न है आपका, शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ है? फटाफट से बताएंगे शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ है? अकबर सॉरी दिल्ली में, जल्दी से देखेंगे दिल्ली में या फिर आपका ग्वालियर में, आगरा में या फतेहपुर में। शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो ये आपको बताना है। शेख सलीम चिश्ती की अगर हम दरगाह की बात कर ले तो ये आपको बताना है ये फतेहपुर में है। फतेहपुर कहाँ है? उत्तर प्रदेश में, जिस समय में अकबर के टाइम में राजधानी थी। चलिए याद रहेगा आपको। अगले प्रश्न ध्यान से सुनेंगे। सोलह नंबर प्रश्न की बात कर ले तो दिल्ली के जामा मस्जिद का निर्माण किसके काल में हुआ था? दिल्ली में जो जामा मस्जिद का निर्माण हुआ था वो किसके काल में हुआ था? अकबर के टाइम में, जहांगीर के काल में, जहां शाहजहां के टाइम में या फिर औरंगजेब के टाइम में? फटाफट से बताएंगे। तो सोलह नंबर प्रश्न का सी ऑप्शन सही है, शाहजहां के टाइम में। याद रखेंगे सोलह के सी के सही हो जाएगा आपका शाहजहां के टाइम में। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न की अगर हम बात कर ले तो सत्रह नंबर प्रश्न है अकबरनामा की रचना किसने की? अकबरनामा की रचना किसने की? अमीर खुसरो ने, अल बिरूनी ने, अल बिरूनी मिस्टेक वर्डिंग है। चलिए अगला है इब्न बतूता ने या फिर अबुल फजल ने। अकबरनामा, अकबर में लग गया नामा हो जाएगा अकबरनामा। फटाफट से बताएंगे कि सही जवाब क्या हो जाएगा। तो अकबरनामा की याद रखेंगे रचना करने वाला अबुल फजल है। याद रखेंगे कौन लिखे हैं तो अबुल फजल ने ही लिखे हैं। अठारह नंबर प्रश्न की बात कर ले, आपको लग रहा होगा कि बेहद आसान है, ऐसे प्रश्न ही आते हैं बहुत ईजी ईजी, लेकिन यहाँ पर भी बच्चे फंस जाते हैं। ताजमहल का निर्माण किसने किया? अकबर ने, जहांगीर ने, औरंगजेब ने, शाहजहां ने। फटाफट से बताएंगे। जो बचपन में पढ़ते हैं वैसे प्रश्न को भी हम लोग यहाँ पे गलती करके आ जाते हैं, इसीलिए बारीकी से आपको जवाब देना है। एग्जाम हॉल में जो है वो ज़्यादा उतावला नहीं होना है कि इसी तरह के प्रश्न आपको एग्जाम में आ गए, क्योंकि जो प्रश्न हम आपको वीडियो सीरीज में कराते आ रहे हैं इसमें एकदम नो डाउट कि वही सारे प्रश्न जो है कुछ आपके गिने चुने प्रश्न आपके बोर्ड में आने वाले हैं। तो फटाफट से देखेंगे ताजमहल का निर्माण कौन करवाए हैं, तो सब लोग जानते हैं कि शाहजहां ने मुमताज मुमताज बेगम की याद में। चलिए याद रहेगा आपको अठारह के डी ऑप्शन यहाँ पे सही है। अब बढ़ते हैं हम लोग उन्नीस नंबर प्रश्न की ओर। तो उन्नीस नंबर प्रश्न है दिल्ली सल्तनत की प्रथम और अंतिम महिला शासक कौन थी? ऑप्शन वन है चांद बीबी, दूसरा है नूरजहां, तीसरा है रजिया सुल्तान और चौथा है मोहम्मद खान। बहुत इंपॉर्टेंट है, दिल्ली सल्तनत में पहली एकमात्र महिला बनने वाली दिल्ली का सुल्तान सुल्तान अल्तमस यानी इल्तुतमिश की बेटी, और इसके बाद कोई सुल्तान नहीं बना, तो ये याद रखेंगे ये कौन है, तो ये रजिया सुल्तान है। ठीक है, रजिया सुल्तान से बहुत प्रश्न अगर उठता है तो ये कुबा और कुलाह के ऊपर में भी हम आपको पढ़ाए थे, वहां से आ जाएगा। चलिए ध्यान से सुनेंगे, 19 का ये आपका रजिया सुल्तान दिल्ली की पहली और अंतिम महिला शासक हो गई। चलिए 20 नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित इतिहासकारों में कौन अकबर का समकालीन था। ये तो बहुत बढ़िया प्रश्न है कि अकबर के समकालीन इतिहासकार का नाम बताना है। फरिश्ता है या बदायूं है या मुल्ला दाऊद है या मोहम्मद खां है, जल्दी से बताएंगे। तो 20 का यहाँ पे जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो जल्दी से आपको बताना है। 20 का सही ऑप्शन हो जाएगा मोहम्मद खान, याद रखेंगे मोहम्मद खान। चलिए अगले प्रश्न की अगर हम बात कर ले तो अगला प्रश्न है आपका 21 नंबर कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया है। यहाँ पे देखिएगा वर्डिंग में जोड़ दीजिए, ये शुरू कह रहा है तो शुरू की जो बात है आपको बताना है कुतुबुद्दीन ऐबक ने, इल्तुतमिश ने, रजिया ने या फिर जलालुद्दीन खिलजी ने। तो याद रखेंगे कुतुब मीनार का निर्माण अगर शुरू की बात किया जाए तो ये करवाने वाला आदमी कौन है सर, तो ये कराने वाला आदमी है कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 में गुलाम वंश की नींव रखता है और इनकी मृत्यु 1210 में याद रखेंगे चौगान खेल खेलते समय यानी घोड़े से गिर कर करके लाहौर में क्या हो जाती है, इनको मृत्यु हो जाती है और इनके मन पसंदीदा जगह लाहौर में इनको दफना दिया जाता है। इन्हीं का दामाद है जिसका नाम क्या है तो इल्तुतमिश है। बाद में इल्तुतमिश जो है वो आपका कुतुब मीनार को निर्माण पुनः करवाता है, पुनः माने पूर्ण करवा लेता है, लेकिन शुरू कह रहा है तो ये आपका कुतुबुद्दीन ऐबक होगा। इक्कीस का ये ऑप्शन सही है। चलिए अगले बढ़ते हैं, 22 नंबर प्रश्न है और 22 नंबर प्रश्न आप देख पा रहे हैं कि मुगल राजवंश के शासक ने स्वयं के लिए अपने आप जो नाम चुना था वह क्या है, तुर्क है, मंगोलिया है, मंगोलिया वासी है या तैमूरी है या तुर्क अफगानी है। फटाफट से बताएंगे कि मुगल राजवंशों ने अपने आप को स्वयं के लिए कौन शब्द से नवाजा है, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से फटाफट से बताएंगे। तो यहाँ 22 नंबर प्रश्न के याद रखेंगे अपने आप को क्या कह रहा है ये आपको बताना है फटाफट से कि अपने आप को तुर्क मंगोल कहा है या फिर आपको अपने आप को मंगोलिया का वासी कहा है या फिर तैमूरी कहा है या तुर्क अफगान तुर्क अफगानी। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो अपने आप को बताए थे कि इनके माता के तरफ से चंगेज खां और पिता के तरफ से जो है वो तैमूर लंग है। तो कहीं ना कहीं माता के तरफ से जो चंगेज खां था वो बड़ा बर्बर है, ठीक है, तो इसीलिए हम लोग देखे थे। अब यहाँ पे आपको कमेंट में कर देना है, अगर आपसे नहीं बनेगा तो हम कमेंट में सही उत्तर इसका डाल देंगे, ठीक है। जल्दी जल्दी बोलने के क्रम में अगर हड़बड़ हो जाता है तो आपका एक मार्क्स सर वो जानते हुए में भी दिक्कत हो जाता है और इसी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इसको हम कमेंट में डाल देंगे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को अगर हम देख लें तो तेईस नंबर प्रश्न है, खुर्रम किस मुगल सम्राट का नाम था वह थे। फटाफट से बताएंगे खुर्रम किस मुगल सम्राट का नाम था वह कौन थे, शाहजहां थे, जहांगीर थे, अकबर थे या इनमें से कोई नहीं। खुर्रम किस शासक का नाम है जल्दी से फटाफट से बताएंगे। तो यहाँ पे तेईस की अगर हम बात कर ले तो तेईस का ए ऑप्शन यानी क ऑप्शन जो है वो आपका सही है, याद रखेंगे खुर्रम किसका नाम था? तो शाहजहां का ही नाम था। याद रखेंगे शाहजहां का ही क्या था? तो नाम था। ये ध्यान से सुनेंगे, खुर्रम किसका नाम था? तो शाहजहां का नाम था। चलिए 24 नंबर प्रश्न की अगर हम और बढ़ें तो ये आपका प्रश्न है कि बुलंद दरवाजा जिस स्थान पर है वह है, ऑप्शन वन आगरा, दूसरा है फतेहपुर सीकरी, तीसरा है फतेहनगर, चौथा है आपका फिरोजपुर। फटाफट से बताएंगे बुलंद दरवाजा जिस स्थान पर है वो स्थान का नाम क्या है, जल्दी से बताएंगे। तो यहाँ 24 का आपका बी ऑप्शन यानी आपका ख फतेहपुर सीकरी हो जाएगा। बुलंद दरवाजा कहाँ है? फतेहपुर सीकरी में। तो 24 का आपका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा सर? तो सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की अगर हम बढ़ते हैं, अगले प्रश्न है आपका 25 नंबर प्रश्न है और ये है आपका कि मुगल शासक अपने को तैमूर लंग से क्यों जोड़ते थे। अब ये आपको बताना है कि मुगल शासक अपने आप को तैमूर लंग से क्यों जोड़ते हैं। अब जो प्रश्न हम पहले करा दिए वही प्रश्न यहाँ पर आ गए। देखिए मुगल में जो बाबर आए थे और बाबर के जितने भी वंशज है ये सब आपका मुगल से है और इनके माता के, बाबर के माता के तरफ से जो थे वो चंगेज खां थे। याद रखेंगे कौन थे? तो चंगेज खां थे। और इनके पिता जो हैं उनके रिलेशनशिप से देखें तो ये तैमूर लंग, जिसको तैमूर लंगड़ा कहते हैं, और ये तैमूर लंगड़ा बड़ा बहादुर था, ध्यान सुनेंगे। लेकिन ये माता के तरफ से चंगेज खां का अपना वंश क्यों नहीं बताना चाहते हैं, जबकि माता के तरफ से यह है क्योंकि चंगेज खां बड़ा बर्बर किस्म का जो है वो आदमी है, लुटेरा उटेरा है, तो कहीं ना कहीं शासन पे भारत में राज करने आए हैं तो इनकी छवि खराब ना हो जाए, इसीलिए अपने माता के तरफ से चंगेज खां से रिलेशन नहीं जुड़वाते थे, ये अपने आप को तैमूरी कहते थे। तो जो पिछले हम आपको लिए क्वेश्चन छोड़े वो आप समझ जाइएगा कि ये मुगल राजवंश के शासकों ने अपने आप को क्या कहा है? तैमूरी। अब अब यहाँ पे उससे एक सवाल आ जा रहा है कि तैमूरी क्यों कह रहा है, तो वो तैमूर के वंशज थे इसलिए वो कह रहे हैं। दूसरा, तैमूर शक्तिशाली आक्रमणकारी थे इसलिए वो कह रहे हैं, या फिर वह धनवान था इसलिए कह रहा है, या उसने भारत पर आक्रमण किया इसीलिए कहते हैं। अगर कहेंगे कि भारत पर आक्रमण हमारे वंश किए तो उनको भारत के लोग सपोर्ट करेगा? नहीं करेगा, तो ये तो कहेंगे नहीं। अच्छा, तैमूर शक्तिशाली आक्रमणकारी थे, वो बहुत आक्रमण करते थे, तो क्या ऐसा नहीं कहेगा तो हमने सब सपोर्ट करते बाबर के या बाबर के वंशज को? नहीं, तो ये भी नहीं हो जाएगा। हाँ, वह तैमूर के वंशज थे, इस बात को स्पष्ट करके उन्होंने अपने आप को तैमूरी कहा है। याद रखेंगे क्या कहा है? तैमूरी। लेकिन वही इनके माता चंगेज खां से लेकर कर करके और जब जोड़ दिया जाएगा आपका अंग्रेज उंग्रेज जब आएगा तो उस समय फिर धीरे धीरे इसका नामकरण बाद में कर करके और मुगल हो जाएगा, मंगोल उंगोल ये सबसे जोड़ दिया जाएगा। चलिए अब ये प्रश्न आपका हो गया है, तो यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न का ये ऑप्शन सही है। चलिए अगला बढ़ते हैं हम लोग 26 नंबर प्रश्न। तो शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली में, आगरा में, बदायूं में या फिर सासाराम में? फटाफट से बताएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि शेर शाह का मकबरा कहाँ है। बिहार के बच्चों के लिए तो बेहद एकदम इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। सो शेर शाह के जो मकबरा है सर बिहार के सासाराम में है। याद रखेंगे बिहार में पड़ता है आपका रोहतास जिला, और रोहतास जिला के अंतर्गत आने वाला एक प्रमुख शहर जिसको कहते हैं सासाराम। कई लोग तो रोहतास नहीं जानते हैं लेकिन सासाराम जानते हैं, सासाराम जानते हैं। तो ये याद रखेंगे 26 का यहाँ पे डी ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं हम लोग 27 नंबर प्रश्न के मुगल में कि इतिवृत्त क्या है। इतिवृत्त क्या है? भारत का इतिहास है, बादशाह की घटनाओं का लेखा जोखा है, यह शासक की आत्मकथा है, यह लेखकों की जीवनी है। फटाफट से बताएंगे। 27 नंबर प्रश्न की अगर बात कर ले तो देखिए शासक की आत्मकथा नहीं है, आत्मकथा अलग अजीब होते हैं, जैसे अकबरनामा और बाबरनामा। तो ये इतिवृत्त में हम लोग बताए थे कि इतिवृत्त जो है राजा महाराजा अपने दरबारी में जो भी विद्वान रखते थे उन विद्वानों से अपने शासनकाल के दौरान जो भी घटना होती थी उन घटनाओं को लेखा जोखा करवाते थे। तो ये एक तरह से बादशाह की घटनाओं का क्या हो जाएगा, तो लेखा जोखा हो जाएगा, उसे इतिवृत्त कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे 27 नंबर प्रश्न का भी ऑप्शन सही है। तो चलिए इसी तरह से अब हम लोग अगले वीडियो सीरीज में हम आपको बाकी के प्रश्न कराएंगे। यदि सभी वीडियो सीरीज हमारे जाके चैनल पे और आप इतिहास के जितने भी वीडियो सीरीज आपको मिल रहे हैं वायरल प्रश्नों के हेडलाइन से, तो उसको आप देख लेंगे और देखने के बाद एकदम बिल्कुल पाएंगे। देखने के बाद आप हमको एकदम दुआ ही दीजिएगा, बददुआ तो दीजिएगा नहीं, क्योंकि इतिहास में हम कहते नहीं, इतिहास में हम दावा करते हैं। और जिन विद्यार्थियों को लगता है कि सर अलग अलग पार्ट्स में परेशानी हो रहा है, हमारे पास समय बहुत कम है, तो आपके लिए दस बारह रुपया कुछ नहीं है, ग्यारह रुपया आप दे कर करके इस तरह से हम आपको हड़प्पा से लेकर करके संपूर्ण जो है आपका जितना भी विजयनगर विजयनगर जितना राजा विद्रोह आपका आ जाए, विभाजन आ जाए, आपका संविधान आ जाए, ये सभी जो है हम आपको आंसर के साथ में आपको दे देंगे। ठीक है, और भी प्रश्न जो हम इस पे नहीं डाले हैं वो भी हम आपको करा देंगे, हैंड नोट्स है वो भी हम आपको दे देंगे। तो इसके लिए मात्र ग्यारह रुपये की राशि दें। और व्हाट्सएप के लिए आपको टेंशन नहीं लेना, ये जो आपको आर्ट्स क्लास का लोगो दिख रहा है इसके नीचे जो नंबर है उस नंबर पर आप हमको व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो चलिए हम ये दुआ करेंगे ईश्वर से कि आपका दिन शुभ हो, एग्जाम बेहतर तरीके से जाए, अच्छा जाए। आ, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।